कि नवश्रार दोस्तों शुभलाजी में आपका बहुत वस्वागत हूं मैं शुभं आज आपको बताने जा रहा हूं दुनिया की सबसे महीं करेंसी बिटकोइन के बारे में आपने इन दुनों बहुत सुना होगा कि bitcoin में invest कर देते हैं पैसे बहुत जल्दी बन जाएंगे बहुत जल्दी आपको इसमें returns मिल जाएंगे पैसों के कई गुना returns मिल जाएंगे दोस्तों आज में हम इनी topic को clear करेंगे कि क्या है bitcoin किसने बनाया था क्या इसमें पैसे लगाना सेक्योर है या नहीं और bitcoin mining क्या होती है दोस्तों यह topics में कुछ short में साथी साथ कुछ सरल example से आपको समझाने की कोशिश करूँगा तो कहीं मत चाहिएगा दोस्तों देखेगा पूरी वीडियो कि दोस्तों सबसे पहला question जो होता है वह यह होता कि bitcoin है क्या दोस्तों बिटकोइन एक decentralized cryptocurrency है जो की digital world के लिए पूरी तरह से बनाए गई थी इसमें किसी भी तरह के bank की या फिर थर्ड पार्टी एजनसी की जरुवत नहीं होती transactions के लिए receiver और sender अगर उनके पास bitcoin wallets है वो directly bitcoin send कर सकते हैं दूसरे को और यह transactions होते हैं वो पूरी तरह से encrypted होते हैं दोनों के बीच में transaction होगा पूरी तरह से गुपत होगा encrypted होगा किसी को भी इस transaction की जानकारी नहीं मिल पाएगी दोस्तों यह जो सब्सक्राइब करते हैं उनके transaction भी इनी के तुरू होने लगें bitcoin से बहुत ज्यादा होने लगें क्योंकि यह इतना encrypted है किसी को भी जानकारी नहीं लगती तो यह criminals के लिए बहुत ही easy हो गया है इसके तुरू transactions करना दोस्तों दूसरा कोचन यह होता कि bitcoin बनाया किस नहीं था दोस्तों मताना चाहूंगा bitcoin जिनको सतोसी नाका मोतों ने बनाया था अब यह programmer थे प्रोग्रामर की कंपणी ती यह अभी clear नहीं हो पाया है कि सतोसी नाका मोतों को किसी नहीं देखा कि 11 मुलकों की नहीं पूरी दुनिया के लोग जानना चाहते हैं कि सतोसी नाका मोतों कौन है लेकिन कभी इनके बारे में कुछ clear नहीं उपाया है आला कि टाइम टाइम पर बहुत से लोगों ने हाथ कड़े कर दिया कि वह सतोसी नाका मोतों है लेकिन जब फैक्ट की बात क इसा नव को यह बिट्कॉइन स्टार्ट किया था बिट्कॉइन एक open source software है जिस तरह से फिसकल नोटों का यूज करते हो किसी भी transaction को करने में उसी तरह से डिजिटल करेंसी है और पीयर टूपीर टक्नीक पर पर वक करती है यानि कंप्यूटर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर या किसी एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल पर इसके तुरू ट्रांजेक्शन किया सकते हैं दोस्तों सतोशी नाकाम होतों ने बिना किसी थर्ड पार्टी एजेंसी या फिर किसी बैंक के बिना transaction हो सके इसलिए यह bitcoin बनाया था अब उनकी सोच शायद अच्छी हो सकती है लेकिन यह बास सच है कि इसका सबसे जादा यूज कर रहे हैं आज के टाइम पर दोस्तों सबसे पहले बिटकॉइन जो यूज किया गया था वह एक पिज्जा के लिए उस किया गया था यह जो सबसे पहले जो ट्रांजेक्शन हुआ था वह 22 मही 2010 को एक पिज्ज कि इंहें भी तो नहीं पता है देकिन फिज्जा के लिए किया गया थहुँ चाहिए त्योश्के की माइन करता है इनका सर्कुलेशन और दिस्टल मार्के िंभीosition करता है तो ब्लॉक चेन में मौझूद हजारों लोग अपने सूपर कंप्यूटर से हर ट्रांजेक्शन पर नजर रखते हैं और दोस्तों उन हजारों लोगों में से कोई भी जो कोई भी इस ट्रांजेक्शन को वेरिफाइट कर देता है उसको इनाम के रूप में कुछ बिट इनाम दिया जाता है इनाम के रूप में दे दिया जाते हैं दोस्तों असान बास में अगर हम कोई एक्जांपल लें तो माली जै मैं हूं और आप हैं और हम दोनों ब्लॉक्चेन बैटे उन्हीं लोगों में से कोई एक हैं जो अपने पावरफुल कंप्यूटर के साथ दोस्तों बिटकोई जब किसी को मिल जाते हैं तभी यह डिश्टल मार्केट में आ जाते हैं तोस्तों अकर मुझे इनाम की रूप में अकर बिटकोईन मिले मैं अपने पास रखे तो नहीं रहूंगा उसे या तो सेल कर दूँगा पैसे कमाने के लिए या फिर कुछ पशे करती है जैसे हमारे देश में जो रूपए चलता है आएनार जो चलता है उसे हमारे गुष्ट करती है लेकिन बिटकोईन को कोई भी वर्ड की एजेंसिय या फिर कोई भी गवर्मेंट रेगिलेट नहीं करती है तो सबसे बड़ा रिस्ट फैक्टर तो यही एं दोस्तों क् में shares में stock में निवेश करता हूं तो जो हमारे भारत में NSC और BSC यानि कि Bombay Stock Exchange और National Stock Exchange है अगर उनमें मेरे transaction में किसी तरही गरबड़ी होती है मेरे share या stock में किसी तरही गरबड़ी होती है तो मैं उनकी शिकायत सेवी में जाकर कर सकता हूँ या दूसरा example लेते हैं दोस्तो अगर मैं किसी बैंक से transaction करता हूँ और उसमें कुछ गरबड़ी आती है तो मैं इसकी शिकायत बैंक में कर सकता हूँ अपने पास के बुली स्टेशन में कर सकता हूँ और इनकी शिकायत कोड़ में भी कर सकता कमी है वह इसकी value का stabilize ना होना दोस्तों कुछ ही मैंने पहले आज ही अगर आज की मैं अगर बात करूं तो आज एक Bitcoin की कीमत है 12,40,000 रुपए की लगबग है और अगर मैं कुछ मैंने पहले की बात करूं तो कुछ मैंने पहले तक इसकी जो value थी वह 11,000 रुपए थी और उसी अगर दोस्तों आपने इंवेस्मेंट कर दिया है 10,000 डॉलर और कल को घटके वह आ जाते हैं 5000 डॉलर पे बहुत बड़ा आपको लॉस्त का सामना उठाना पड़ सकता है दोस्तों मैं चाहूंगा कि बहुत से देशों में यह बैन है पांगलादेश और यूरो के काई देश करती है कि आप इसमें इंवेस्मेंट करिए और यह बदा लेगली नहीं माना आया तो कर लिजी नहीं करता है लेकिन लिगली नहीं है इंडिया के अंदर यह और दोस्तों मैंने ऐसे भी बहुत सारी न्यूज आ रही है कि आर्ब्याइब बहुत भी जल्दी से टैक्सेंब करने वाला है यानि कि आपको मिल रहा है Bitcoin से उसमें वो टैक्स लगा देगा क्योंकि बिटकोईन से बहुत से लोग जो अपना काला धन प्रैक मनी है वो इन्वेस्ट कर रहे थे बहुत ही जल्दी इससे टेक्स विल भी कर देगा इसके रिटर्स को दोस्तों यह थी कुछ वज़ाएं जिनके वज़े से मैं कहूंगा कि आप विटकोईन में इन्वेस्ट ना करें लेकिन फर्सक्तिक दो पहलू होते हैं इसी तरह इसकी कुछ अगर आप इन्वेस्टमेंट के तौर पर देखो यानि कि आप एक रिस्क तो देखिए दोस्तों बहुत एसमें क्योंकि यह फ्यूचर एकनॉमी है और फ्यूचर में ही ख बिटकोईन सी संख्या सीमित हो जाएगी यानि कि इसके बाद यह बिटकोईन नहीं बनेंगे वह इंकी टोटल वैल्यू है लगबग 21 मिलियन यानि कि 2 करोड 10 लाग बिटकोईन सी रहेंगे पूरे वर्ड में क्योंकि दोस्तों इनकी संख्या सीमित है इसी वजए से यह ज कि ंड़ा हैं और सोने बहुत कम है तो वही सोने की कीमत बहुत ज्याधा बढ़ जाएगी सेम बीट-कन कोई कि सब्सक्राइगा बहुत ही सीमित है इसी वजए से बेंसय की जो value वह लगातार बढ़ती जा रही है बन्योंगत सार्ट हुलाता जैसे कि मैंने उरू के पहले बताया था कि तब बिटकोईन कीमत 5 रुपई से भी कम थी अगर मैं दोस्तों 1210 की बात ना करूं अभी से कुछ 6 साल पहले की बात करूं तो 6 साल पहले तक बिटकोईन की जो वैल्यू थी वह सिर्फ 6 रुपई थी लेकिन दोस्तों आज यह बढ़कर 12,40,000 आज का टाइम में तो आप देख सकते हो कितना बड़ा रिटरन है और इसी लालेच में बहुत से लोग इसमें इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं कि आप बिटकोईन की तुरू कैसे पैसे कमा सकते हो तो दो तरीकों से पैसे कमा जा सकते हैं एक माइनिंग करके आप माइनर बन सकते हो आपके पास एक पावफुल कंप्यूटर होना चाहिए उसके तुरू आप पैसे कमा सकते हो और दूसरा है अगर आप कि investment करो तो investment के मैंने कुछ risk factors बता दिए कि बहुत ही जादा रिस्की है अगर कल कोई एक क्योंकि फिचर एकनॉमी है और फिचर में कहीं फिचर में ही खतम हो जाएगी अगर यह एकनॉमी धाराशाही हो गई खतम हो गई और आपके पैसे लगे तो पूरी तरह से ढूब जाएंगे और आपकी मैनत की क्याओं पूरी तरह से ढूब जाएगी तब भी आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो मैं बता दो दोस्तों अगर आप investment purpose के लिए जाना चाते हो bitcoins में तो हमारे इंडिया में जैप पे और coin secure दो नाम की दो startup company हैं जो bitcoins में investment करती हैं और आप इन में NFT के थुरू अपना पैसे लगा सकते हो और वालेट के थुरू अपने पैसे लगा सकते हो bitcoins में कि दोस्तों मेरा यही मानना है कि आप bitcoins में अगर investment करना चाहते हो तो बहुत ही कम पैसे लगाईए कर दोस्तों जिससे कि अगर आपको नुकसान भी उठाना पड़े फविश्य में फ्यूचर में वैसे मैं नहीं आपको नुकसान उठाना पड़े लेकिन अगर बाइचांस फिर भी अगर बाइचांस होता है तो आपको कम से कम ही नुकसान उठाना पड़े ऐसा आप investment करिए कम से कम investment करिए उसमें बताना चाहूंगा जब पेपर वन थाउजन तक जो मिनिममम एक वैल्यू है वहां से आप विटकोइन खरीच सकते हो तो आप एक हजार रुपए के विटकोइन खरीच सकते हो तो दोस्तों एड़ लास्ट इस वीडियो में इतना ही आपको अगर मेरा प्र करें मातरम